हेलो स्टुडेन्ट हेलो क्लास टू बच्चो आज में आप लोगों को हिंदी पर होंगी बच्चो आप लोक अपने-पनों निकालो आज में आप लोगों को चैप्टर 9 पर आओंगी सच्छा मीज़ते इसमें कविता है इसके पहले आता है चैप्टर 8 ठीक है देट्रम का मित्र चाहँरक चॉले बच्चों हम लोग पढ़ते हैं मैं आजका का देट ही बच्चा रखी है आज आप लोगें घर में अच्छे से कारें करोगे कंगे और ओर इसी अपने से न्हीं अपने बिच्च火 करोगे अच्छे से अंच्छे से अपने घर भर हो El बच्छो आज का मैं देड़ देदी आज मैं पढ़ाऊंगी सच्ची मित्र चप्टर नाइन सच्ची मित्र पेज नमस 65 कविता के बारे में मानो तेजी से वनो को काट रहा है ऐसे में न जाने कितने ही पसुपंच्चियों के घर उजर जाते हैं इस कविता में पंच्ची हमसे कुछ पूछ रहे हैं कि वो अपना घोसला कहा बनाए साथी हमें सिखा रहे हैं कि पेर हमारे सच्चे मित्र है उन्हें मत काटो यहाँ बच्चो हम यह परेंगे पेर को हमें नहीं काटना चाहिए इसमें पंच्ची हम लोग को सिखा रहा है साथी हमें सिखा रहे हैं कि पेर हमारे सच्चे मित्र भी है ठीक है चलो बच्चो परते हैं चिरिया ने आवाज उठाई कहां बनाई नीर रोज पेर काटते जाते बरती जाती भीर च्रिया आवाज उठा रहे हैं हम मानों को कहां बनाए हम अपने रहने की जगा क्योंकि रोज पेर तो आप लोग काचते जा रहे हो हो और बरती जारी है हमारी भीर रोग कुलहारी बात हमारी सुनो जरा कुछ खास पेर ना होंगे तो फिर कैसे हम तुन लेंगे सास् एजब ये जो आदमी कुलहारी लेकर पेर को काचने आया या पेर काच रहा था तो च्रिया आकर इससे कहती है कि कुलहारी रोग कुलहारी बात हमारी पहले सुनो कुछ खास पेर ना कातो तुम अगर पेर तुम कात दोगे तो हम तुम कैसे लेंगे सास पत्थर खाकर भी वे अपने मीठे फल बरसाते रंग भी रंगे फूल लिछावर करके वे हरसाते अपर क्या बोला है कि पेर को हम लो पेर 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 हम लो पत्थर मारते हैं कह रही है कि चिरिया कह रही है हम मानव को कि पत्थर खाकर भी हम बिठे फल को हम ठेकते हैं इसे फल नीचे गीरते को पत्थर मानने से फल नीचे गिरा हुआ है और रंग भी रंगी जो फूल है वो मतलब निचावर करते हैं मतलब देकर रंग भी रंगे फूल देते हैं पत् आज बुलाकर हमको थंडी चाया दी आज बने ही उसको दुश्मन सच्चे मित्र वही और ये जो बड़े से पेर है बड़ा बड़ा पेर वही हम लोग को चाया देते हैं थंडी चाया देते हैं गर्मी के दिनों में जो हम लोग की दुश्मन होते हैं वो ही हमारे सच्चे मित् यहां तक मैंने पढ़ा दिया आप लोगों का homework है यह word meaning अपने अपने copy में लिखोगे और इसे याद करोगे नेश्ट वीडियो में मैं आप लोगों को यह question answer कराऊंगे चलो बत्र फीजेस कविता को एक पर हम reading करते हैं आप लोग भी हमारे साथ साथ बोलो चिरिया ने आवाज उठाई कहां बनाए नीर रोज पेर कटे जाते हैं बरती जाती भीर रोग कुरारी बात हमारी सुनो जड़ा कुछ खास पेर न होंगे तो फिर कैसे हम तुम लेंगे सास पत्थर खाकर भी वे अपने मीठे भल बरसाते रंग भी रंगे फूल निचावर करके वे हरसाते अपने आप बुला कर हमको थंदी छाया दी आज बने हो उसके दुश्मन सचे मित्र वही बच्चो इस पोयम को आप अपने अपने थावर लर्ण याद करोगे और इस कछिन सब्दों के अर्थ आप लोग पूरा लिखोगे सभी से निवेदन है कि आप लोग अपने-अपना होंवा करके मुझे मेरी वार्साप पे सेंड करोगे और इसे याद करोगे ओके बच्चो बाई थेंक यू और हैपी रक्चा बंधन आप सभी को दहन्यवाद